ओके, तो गुड मॉर्निंग टू ऑल। आप सब लोगों का स्वागत है Mahendras के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पे। मैं Kuldeep Mahendras आप लोगों का तहे दिल से स्वागत करता हूँ reasoning के दमदार सेशन में। तो I hope सभी लोग मेरे साथ यहाँ पे ज्वाइन हो चुके हैं और एक बार मैं सब लोगों का नाम लूँगा जो भी लोग मेरे साथ यहाँ पर हैं। तो यहाँ पे मेरे साथ सौरभ जी हैं, दीपाली जी हैं, श्याम जी हैं, मणिपाल जी हैं, उदय जी हैं, कार्तिक जी हैं, दलीप साहब हैं और मेरे भाई सब लोगों को गुड मॉर्निंग है। और I hope मेरी वॉइस वगैरह भी सब ओके है, कोई टेक्निकल ग्लिच का पार्ट नहीं है। तो गुड मॉर्निंग सौरभ साहब, दीपाली जी, श्याम जी, मणिपाल जी, उदय जी, कार्तिक जी। ठीक है, चलिए सेशन की शुरुआत करते हैं बढ़िया एकदम ताबड़तोड़ तरीके से पढ़ना शुरू करते हैं चीज़ों के साथ में। ठीक है, चलिए अगर आप लोगों को कोई भी reasoning से रिलेटेड डाउट हो तो आप इस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, ये मेरे टेलीग्राम चैनल के नाम होंगे। ठीक है, चलिए, और किसी प्रोडक्ट पर टेन परसेंट डिस्काउंट के लिए उस कूपन कोड का यूज़ कर सकते हो। और अभिषेक जी गुड मॉर्निंग। अच्छा एक बात आप लोगों को बताइए, छोटी सी मैंने आप लोगों को बताई दी थी, अठारह तारीख का जो भी एग्ज़ाम का रिव्यू होगा, जो भी एग्ज़ाम रहेगा उसका उन्नीस और बीस का मैं डाल दूंगा यहाँ पे अपने टेलीग्राम में, तो आप इस टेलीग्राम को ज्वाइन कर लेना। Kuldeep Mahendras reasoning Telegram का नाम है, जिससे ये होगा कि अठारह तारीख का जो भी पूरा पूरा एग्जाम रिव्यू होगा वो इसमें मिल जाएगा। ठीक है, अब यहाँ पे मेरे साथ सौरभ जी, दीपाली जी, मही जी भी आ चुके हैं। चलो मेरे भाई गुड मॉर्निंग। तो अठारह वालों को थोड़ा फ़ायदा हो जाएगा, पेपर की डेट ज़्यादा बहुत दूर नहीं है, बहुत पास ही है। चलो शुरुआत करते हैं अपनी पढ़ाई की ताबड़तोड़ तरीके से। ये है आज का पहला क्वेश्चन आपके सामने, लॉजिक सोचो मेरे भाई और जवाब बताओ क्या होगा। चलो पहला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा। गुड मॉर्निंग संदीप साहब, इसका जवाब बताएं। पहला क्वेश्चन आपके सामने, इसका जवाब क्या होगा बताइएगा। बिल्कुल श्याम साहब, पहले क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? जीप का है एक सौ चौवालीस, मैनी का है दो सौ बारह, शो का क्या होगा मेरे भाई बताएं। बहुत बढ़िया क्वेश्चन आपके सामने पहले ही। देखो सबसे पहले जैसे ही क्वेश्चन आए प्लेस वैल्यू नोट कर लो, सीधे सीधे प्लेस वैल्यू नोट कर लो। इधर देखो टोटल करो, पाँच और पाँच दस और दस बीस, बीस और सोलह, बीस और सोलह छत्तीस, ये छत्तीस का चार गुना एक सौ चौवालीस। बहुत बढ़िया क्वेश्चन। सेम कंडीशन तेरह एक चौदह पच्चीस, टोटल कितना होगा? पच्चीस और पंद्रह पंद्रह चालीस, चालीस और तेरह कितना हो जाएगा आप लोगों का फिफ्टी थ्री, फिफ्टी थ्री का चार गुना है दो सौ बारह। हर किसी का मतलब टोटल करके चार गुना कर दिया है। उन्नीस आठ पंद्रह तेईस टोटल करते हैं तो कितना होगा? तो यहाँ पे तेईस और पंद्रह थर्टी एट और उन्नीस और आठ सत्ताईस।
तो यहाँ पे सात चौदह, पंद्रह, पाँच, वन कैरी, तीन और तीन छः, पैंसठ। पैंसठ का चार गुना करना है तो एक सौ तीस का दुगना करते हो तो साठ हो जाएगा, टू सिक्सटी हो जाएगा, two sixty is the right answer. ठीक है मेरे भाई, चलिए देखते हैं यहाँ पे इस क्वेश्चन का आंसर कौन देता है। चलो मेरे भाई सब लोगों को गुड मॉर्निंग है, फटाफट से शेयर को अपने सभी दोस्तों को बता दो, बुला लो, अपने सभी दोस्तों को शेयर कर दो फटाफट से क्लास का लिंक, अपनी सभी दोस्तों को बुला लो जल्दी से क्लास में, ठीक है ना। चलो यहाँ पे सब लोगों का जवाब आ चुका है, बहुत बढ़िया, सही है, सही है, दो सौ साठ होगा, दो सौ साठ होगा, बिल्कुल सही जवाब आया था सब लोगों का, ठीक जवाब। इसका क्या होगा? Villagers poor man male, village ग्रामीण गरीब व्यक्ति नर। अब सीधी सी बात है, कुछ विलेजर्स क्या होंगे, पुअर मैन होंगे और कुछ मेल भी होते हैं, है ना। तो यहाँ पे डी वाला बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। ऐसा नहीं है कि सारे गरीब व्यक्ति और ग्रामीण मेल ही होते हैं, है ना। तो यहाँ पे डी वाला बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। कुछ विलेजर्स जो हैं वो मेल भी होंगे और वो गरीब भी होंगे, और कुछ विलेजर्स गरीब नहीं होंगे, हो सकता है वो मेल ना हो फीमेल हो, ठीक है ना। तो डी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, सी नहीं आएगा जी, हाँ जी, डी आएगा, ठीक है। इसका जवाब बताएं। आप लोगों ने तो ग्रामीण आदमी को गरीब मान लिया सीधे सीधे, ग्रामीण है सर गरीब ही होगा। बब इसका बताएं, बारह सिक्सटी सेवन एक सौ बाईस, बहुत शानदार क्वेश्चन, जल्दी से लॉजिक सोचें। गुड मॉर्निंग मिथुन साहब। रहते तो सारे विलेज में ही हैं, अरे सारे मेल विलेज में ही रहते हैं, मतलब अगर रह-, मेल बनना है तो गांव में रहना शुरू कर दो भाई सब लोग। ये बढ़िया बढ़िया कॉन्सेप्ट सब दे रहे हो। इसका जवाब बताएं, इसका क्या होगा? फटाफट से अपने दोस्तों को जल्दी से क्लास का लिंक शेयर कर दो सभी लोग और बुला लो। इसका जवाब बताओ मेरे भाई क्या होगा? 112 है और 12 है, इन दोनों 67 सोचते हैं, तो 112 है, 12 जोड़ दूं तो 134 हो जाएगा। नहीं नहीं 134 क्यों होगा, 124 होगा, 124 हो जाएगा। हम्म, तो ये हो जाएगा 62, यानी कि मुझसे थोड़ा सा कहीं पर गड़बड़ हो गई है। यहाँ पे 134 कर लो। अच्छा 122 है, 122 है, 112 नहीं है, सॉरी सॉरी, 122 है, 134 हो जाएगा, सही है सही है। 134 का आधा कितना होता है, 67। सेम कंडीशन, यानी कि इन दोनों नंबरों को जोड़ के बीच वाली वैल्यू बन रही है, तो वो वाला देखते हैं किसमें पैटर्न बन रहा है। तो 139 और 15 को अगर मैं ऐड करता हूँ तो कितना आएगा, हम्म, 154। 154 का आधा कितना होता है, 77। ए वाला बिल्कुल सही जवाब आ रहा है, A is the right answer, A बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, सब लोगों का जवाब सही है। इसका जवाब बताएं, इसका क्या होगा मेरे भाई?
इसका क्या होगा? यहाँ पे रोहित जी, मिथुन जी, सौरभ जी, मणिपाल जी, गुड़िया जी, सब लोगों का जवाब बिल्कुल सही आया है। बहुत बढ़िया, बहुत शानदार। इसका इसका जवाब बताएं, इसका क्या होने वाला है? एक सौ दस, एक सौ इक्कीस, क्या लग रहा है? कार्तिक साहब बोल रहे हैं मेरा सही था। ये दोनों ही ग्यारह के मल्टीपल में जा रहे हैं और ऑप्शन भी सारे ग्यारह के मल्टीपल में आ रहे हैं। सोचो क्या लग रहा है, कैसे बनाओगे एक सौ दस? तेईस और पाँच कितना होता है? पच्चीस, है ना? तेईस और पाँच पच्चीस बन जाएगा। पच्चीस का चार गुना कर दूं तो सौ हो जाएगा। सौ में ग्यारह दस जोड़ दूं तो वैसा कोई लॉजिक लग नहीं रहा, फिर दस जोड़ना पड़ेगा, इतना नहीं, कुछ और सोचते हैं। हम्म, दो और तीन का सिंगल डिजिट कर दूं तो कितना हो जाएगा? पाँच। पाँच में पाँच जोड़ दूं ये वाला तो कितना हो जाएगा? दस। दस में ग्यारह का गुणा तो एक सौ दस। ठीक है, अगला देखते हैं। पाँच और छः को जोड़ दूं तो कितना होता है? ग्यारह। इसका सिंगल डिजिट एक और एक दो, तो इसमें जोड़ो नौ, नौ और दो ग्यारह, ग्यारह का ग्यारह से गुणा एक सौ इक्कीस। नौ उनचास को जोड़ो, नौ और चार तेरह, तेरह को फिर जोड़ो चार, क्योंकि सिंगल डिजिट करना है। चार में कितना जुड़ेगा? तीन। चार और तीन कितना होता है? सात। सात का ग्यारह से गुणा सतहत्तर, seventy seven is the right answer. सतहत्तर आएगा मेरे भाई। क्लियर है? चलो इसका बताओ मेरे भाई, इसका क्या होगा? सिंगल डिजिट करके करा था, बिल्कुल सही जवाब आया। तीस चौबीस अड़तालीस, क्या लॉजिक लग रहा है? कोई बात नहीं है जी, हाँ जी। तीस चौबीस अड़तालीस बारह eighty eight twenty three ninety two forty eight, क्या? आज के क्वेश्चन रखे भी थोड़े हार्ड हैं, सोचो जल्दी से।
देखो इधर मेरे भाई, इसको समझना, सबसे बड़ी वैल्यू की तरफ झुकाव लिया करो। मैंने पहले ही बोला है हमेशा बड़ी वैल्यू की तरफ झुकाव लिया करो। बड़ी वैल्यू इन दोनों में 48 और 88 है, ठीक है। 30 और 24 का अंतर कितना होता है? 6, 8 गुना उसका 48 हो जाएगा। 23 और 12 का अंतर कितना होता है? 11, 11 का 8 गुना 88 हो जाएगा। अब यानी कि जो 48 है वो किसका 8 गुना होगा? 6 का। तो यहाँ पे 6 बनाना है, तो 92 तो या तो 6 से माइनस करो या 6 में 92 में से कुछ घटाओ जिससे 6 बन जाए। तो क्या घटाओगे? 86, 86 बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। 75 नहीं होगा यहाँ पे, 86 बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। चलो इसका जवाब बताओ, इसका क्या होगा मेरे भाई? इसका जवाब बताओ, इसका क्या होगा? इसका जवाब यहाँ पे क्या होगा? इसका एक मीनिंगफुल वर्ड बताओ क्या बन रहा है, इसका मीनिंगफुल वर्ड क्या बन रहा है बताएँ। देखो इसका जो मीनिंगफुल वर्ड बन रहा है वो आप लोगों को इमेज में दिखा दूं, उसको बेली एरिया बोलते हैं, पाउंच बोलते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पे एग्जामिनर ने ये पूछा है लास्ट अल्फाबेट क्या होगा, तो एच होगा, एच बेली एरिया के हिस्से को बोलते हैं इसको, ठीक है। इसका जवाब बताएँ, इसका क्या होगा मेरे भाई? जल्दी से दबा के लिंक को अपने सभी दोस्तों को शेयर कर दो फटाफट से, सब दोस्तों को बुला लो अपने आज जल्दी से क्लास के, ठीक है ना। इसका बताओ आठ अट्ठाईस छः क्या बनेगा मेरे भाई,
मम्मी अंदर खड़ा है, बुलाना है।
बताएँ।
बुलाना है।
सी आंसर आ रहा है, चलो देखते हैं। इन दोनों को देखो सीधा है, आठ और छः को जोड़ दो, बड़ी वैल्यू की तरफ झुकाव है, आठ और छः चौदह, चौदह दूनी अट्ठाईस, खत्म बात यार, बात तो आसान है यार। इसी तरह से सात और तीन को जोड़ दो, सात और तीन दस, दस दूनी बीस, twenty is the right answer, C is the right answer, C आएगा। इसका जवाब बताएँ, इस सीरीज का ऑर्डर क्या होगा?
इस सीरीज का ऑर्डर क्या है? तीन पाँच दस बीस सैंतीस, क्या बताएं? बहुत बढ़िया सीरीज आपके सामने। बिल्कुल कार्तिक साहब सही लॉजिक दिया है आपने। वेदांता जी का, मही जी का, मणिपाल जी का, सब जी का जवाब आया, उदय जी का जवाब आ गया, बहुत बढ़िया। चलो इधर देखो, लॉजिक पहचानो, क्या लग रहा है? तीन का अंतर है, पांच का अंतर है, दस का अंतर है, छब्बीस का अंतर है। कैसे अंतर है? यहां पे सॉरी दो का अंतर है। देखो यहां पे तीन पांच, ये जो अंतर है तीन पांच दस बीस सैंतीस में, मैं इसको ऐसे बोल सकता हूं कि ये जो दो का अंतर है, पांच का अंतर है, दस का अंतर है और छब्बीस का जो अंतर है, मैं इसे ऐसे बोल सकता हूँ एक का स्क्वायर प्लस एक, दो का स्क्वायर प्लस एक, तीन का स्क्वायर प्लस एक, और यहाँ पे जो अंतर आएगा आपका तीन का हो गया। अब यहाँ पे बीस से सैंतीस जा रहा है, हाँ यार, तो ये सत्रह का है, सत्रह का है, तो चार का स्क्वायर प्लस एक रिदम बैठ गया मेरा, तो ये पाँच का स्क्वायर प्लस एक मतलब छब्बीस आना चाहिए। सो सैंतीस में छब्बीस जोड़ दो, आंसर आ जाएगा। तो सीधे सीधे आंसर कितना आएगा? Sixty three is the right answer, तिरसठ हो जाएगा मेरे भाई। बिल्कुल सही जा रहा है, सिक्सटी थ्री हंड्रेड परसेंट लोगों का, बहुत बढ़िया, शाबाश। सिक्सटी थ्री होगा सही जवाब है। इसमें कितने स्क्वायर हैं जल्दी से बताएं, इसमें कितने स्क्वायर होंगे बताएं। हाँ विवेक साहब, वहां पे सत्रह का अंतर होगा, बिल्कुल सही है। इसमें बताएं कितने स्क्वायर होंगे और रेक्टेंगल भी, स्क्वायर रेक्टेंगल दोनों पूछे एग्जाम में, ध्यान रखिएगा। देखो स्क्वायर निकालने का तरीका पूरी क्लास को आता है। स्क्वायर का मतलब क्या होता है? रो और कॉलम के आखिरी का गुणा, मतलब तीन का तीन से गुणा, तो तीन का स्क्वायर बोल दूं इसे, प्लस दो का स्क्वायर प्लस एक का स्क्वायर, तो ये होगा स्क्वायर का तरीका। तो नौ चार एक, तो स्क्वायर कितने हैं? चौदह स्क्वायर हैं, तो स्क्वायर चौदह होंगे। ये वाला ऑप्शन तो गया क्योंकि चौबीस बोल रहा है वो, चौदह स्क्वायर है। अब रेक्टेंगल देख लेते हैं, रेक्टेंगल कितने होंगे। तो रेक्टेंगल का तरीका क्या होता है, एक साइड की लेयर जोड़ दो और उसका गुणा करो दूसरी साइड की लेयर के एडिशन से, तो छः गुणा छः है ना, छत्तीस, यानी कि इन दोनों में से कोई भी नहीं है। आंसर क्या होगा? एन ओ टी होगा, क्योंकि आपके स्क्वायर आ रहे हैं चौदह और रेक्टेंगल आ रहे हैं छत्तीस। एक दो तीन है ना, तीन और तीन छः और छः का गुणा छः से, छः छिंग छत्तीस आ रहे हैं। चौदह चौदह नहीं आएगा बेटा, चौदह चौदह नहीं आएगा, छत्तीस आएगा। बहुत बढ़िया क्वेश्चन था स्क्वायर रेक्टेंगल के पॉइंट पे, ठीक है ना, स्क्वायर रेक्टेंगल के पॉइंट पे बहुत बढ़िया क्वेश्चन था, एनओटी आएगा, ठीक है। चलो इसका जवाब बताओ, इसमें कितने स्क्वायर हैं, इसमें कितने स्क्वायर होंगे बताएँ, इसमें कितने स्क्वायर हैं बताएँ मेरे भाई। बच्चों का क्वेश्चन हो जाता है। देखो एक बात ध्यान रखना, अगर कभी भी स्क्वायर यहाँ पे आए तो एक डिब्बे में कितने होते हैं, पाँच। एक डिब्बे में कितने होते हैं, पाँच। दूसरे डिब्बे में भी कितने होते हैं, पाँच ही बनेंगे, तो पाँच इसमें आ जाएँगे, पाँच इसमें आ जाएँगे, टोटल दस हैं। खत्म कहानी, राइट। वैसे भी बोल रखा है। इसमें बताएँ क्या आएगा। बिल्कुल बिल्कुल भाई जी, इसका लॉजिक जल्दी से सोच के मुझे बता दो भाई, इसका लॉजिक क्या बनेगा मेरे दोस्त। हाँ सब लोग खुश हो गए आज। देखो इन सब का मल्टीप्लाई देखते हैं, बहुत सीधा सीधा दिख रहा है, तीन तिका नौ, क्योंकि अगर मैं प्राइम नंबर की बात करूँ तो सर दो प्राइम नंबर हैं और ये दोनों तो प्राइम नंबर आखिर वाले तो हैं नहीं, है ना। चलो तो अगर मैं इनका गुणा सोचता हूँ तो गुणा बनेगा मेरा दो दूनी चार, चार दिया बारह, चार दूनी आठ, आठ दूनी सोलह, तीन तिका नौ, नौ, नौ तीन सत्ताईस, सत्ताईस तिया इक्यासी। ये भी स्क्वायर है, ये भी स्क्वायर है, ये भी स्क्वायर है, इसका मल्टीप्लाई स्क्वायर नहीं बैठ रहा है, बी वाला बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, B is the right answer. D वालों का जवाब गलत हो गया, बी वाला होगा सही जवाब, ठीक है ना, B is the right answer. इसका जवाब बताएँ, इसका क्या होगा। आपकी बात सब लोगों के नंबर कटे हैं इसमें, इसका जवाब यहाँ पे क्या होगा सोचिए मेरे भाई, इसका क्या होगा। सत्रह चौंसठ फिफ्टी एट क्या, सत्रह चौंसठ फिफ्टी एट क्या बताएँ। बहुत आसान सा दिख रहा है, ऑप्शन भी स्क्वायर में दिख रहे हैं, पूरा पूरा एंट्री मिल रहा है।
ओके कार्तिक साहब, देखो सात और एक कितना हो रहा है? आठ, ये आठ का स्क्वायर है, आठ और पाँच कितना होता है? तेरह, तेरह का स्क्वायर कितना आएगा? One sixty nine is the right answer. B वाला बिल्कुल सही जवाब है। चलो बहुत बढ़िया। इसमें नंबर ऑफ ट्राइंगल कितने हैं बता दें जल्दी से, नंबर ऑफ ट्राइंगल इसमें कितने होंगे बताएं मेरे भाई। इसमें नंबर ऑफ ट्राइंगल कितने दिख रहे हैं जल्दी से अपने सभी दोस्तों को आज बुला लो बाहर, जल्दी जल्दी अपने दोस्तों को कवर, जल्दी से खबर कर दो और फटाफट फटाफट बढ़िया वाले क्वेश्चनों की शुरुआत कर रहे हैं आप। बिल्कुल दोनों को ऐड करके स्क्वायर, जिया जी ने सही जवाब दिया। नंबर ऑफ स्क्वायर की मैं बात कर रहा हूं तो पहले देखो गिन लो, इस डिब्बे में कितने होते हैं बताओ। डिब्बे का पैटर्न पूरी क्लास को आता है। डिब्बे में कितने होते हैं? चार दूनी आठ होते हैं। हाँ डिब्बे में सर आठ होते हैं, एक सेकंड रुकिएगा। डिब्बे में आठ होते हैं कि नहीं होते हैं? तो एक छोटा डिब्बा यहाँ पे भी बैठा है, ये तो एक बड़ा डिब्बा मान लो, और एक छोटा डिब्बा यहाँ पे भी बैठा है कि नहीं बैठा? तो उस छोटे डिब्बे में भी आठ हो जाएंगे, तो आठ और आठ कितने हो गए? सोलह। सोलह के बाद में अगर बात करूं तो ये छोटा वाला बन जाएगा एक तीन का, है ना। बड़ा वाला तो ऑलरेडी ये वाला काउंट हो चुका है जब मैंने आठ गिना तो, तो ये छोटा वाला और काउंट हो जाएगा तीन का। और अब टोटल कितने हो गए? आठ और आठ सोलह और तीन उन्नीस, उन्नीस के बाद ये हो जाएगा बीस और ये हो जाएगा छुटकू और रिमेनिंग है इक्कीस। Twenty one is the right answer. इक्कीस दिख रहे हैं, इक्कीस ही आएगा। ओके महेंद्र मीना साहब, इक्कीस बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। इसका जवाब बताएं, इसका क्या होगा मेरे भाई? इसका लॉजिक क्या है? बारह का बयालीस बना किससे क्या बनेगा बताएं। बारह का बयालीस बनाए किससे क्या बनेगा बताएं। लॉजिक सोचो, बहुत मुश्किल नहीं है, सीधा फादा है बेचारा। बारह से बयालीस बनाना है आपको, यही तो करना है। बारह से बयालीस बनाना है आपको, ले दे के सारी कहानी सिर्फ इतनी है। हम्म, तो बारह पंजे साठ के पॉइंट ऑफ व्यू पे जाऊं तो भी नहीं दिखता, यहाँ पे इक्कीस आंसर ही रह रहा है। चलो देखते हैं कुछ और। हम्म, बारह तिया छत्तीस, बारह तिया छत्तीस हो जाएगा, छत्तीस में छः जोड़ दूं तो बयालीस हो जाएगा, ठीक है। कहीं और देखते हैं, सोलह तिया अड़तालीस, अड़तालीस में छः जोड़ूंगा तो चौवन होगा, नहीं। चौबीस तिया अगर मैं करूं तो बहत्तर समथिंग जाएगा, ये भी नहीं बन रहा। आठ तिया चौबीस, ये भी नहीं बन रहा। पंद्रह तिया पैंतालीस, ये भी नहीं बन रहा। नहीं, फिर कुछ और लॉजिक सोचना पड़ेगा। ये बात अब लॉजिक लग नहीं रहा। बी आंसर कर रहे हो सब लोग, ठीक है।
हम्म तो कुछ और सोचते हैं। बारह का तीन गुना, बारह तिया चौबीस, और ऐसे सोच लेते हैं कि बारह का आधा जोड़ा है तो बयालीस बन जाएगा। तो ये वाला लॉजिक आठ पे लग जाएगा, आठ तिया चौबीस और आठ का आधा जोड़ोगे तो चार, चौबीस और चार, क्योंकि हो सकता है उस नंबर का आधा, अट्ठाईस। सी वाला बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, C is the right answer. अट्ठाईस वाला बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, बिल्कुल सही जवाब, बहुत बढ़िया। देखो जैसे ही लॉजिक ना मिले कुछ और सोचना स्टार्ट कर दो, जरूरी हो जाता है, है ना। जैसे ही लॉजिक ना मिले कुछ और सोच लो। बिल्कुल नंबर का हाफ हुआ है जी, आज ही सही बात आपने कहा। इसका लॉजिक सोचें, बहुत प्यारा क्वेश्चन है, जल्दी से लॉजिक सोच के बताएं क्या होगा मेरे भाई। बहुत ही प्यारा क्वेश्चन, बिल्कुल हाफ करके ऐड कराए, सब लोगों का जवाब सही है। ये बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है। अगर किसी ने मेरी इससे पहले वाला सेशन अटेंड करा था आईबी का, तो मैंने सेम ही बताया था। देखो इसमें ट्रिपल चार बार वन है, टोटल कितना हुआ, F O U R four हुआ, तो आखिरी का अक्षर उठा लिया आर। समझ में आया? जैसे अगर तीन बार आप जोड़ते हो तो कितना होगा, आठ होगा, ई आई जी एस टी, तो आखिरी का टी उठा लिया। समझ में आया बच्चा? जैसे यहाँ पे फाइव है तीन बार, तो पाँच दस पंद्रह बीस कितना होगा, ट्वेंटी, तो आखिरी का वाई उठाओगे तो वाई आएगा, twenty is the right answer, Y आएगा। क्लियर है मेरे भाई? बिल्कुल मही जी आपका जवाब बिल्कुल यहाँ पे पूरी तरह सही है, सौरभ साहब का जवाब भी सही है। जान दिया करो जब भी अल्फ़ाबेट आए तो ये पैटर्न लगते हैं जनरल वे में, इनको याद रखो, ठीक है मेरे भाई। इसका जवाब बताएं, सोलह उनतालीस सोलह, क्या लॉजिक लग रहा है बताएं। सोलह थर्टी नाइन सोलह, बहत्तर इक्यासी अठारह, उनचास बत्तीस बारह, क्या लग रहा है क्या होगा? देखो ध्यान दो, हर किसी में एक स्क्वायर छुपा हुआ है कि नहीं छुपा हुआ? बोलो हाँ या ना। समझ में आ रहा है? हर किसी में क्या छुपा हुआ है? स्क्वायर छुपा हुआ है एक। सोलह में एक स्क्वायर छुपा हुआ है किसका? चार का, तो इसकी वैल्यू तो हो गई चार, क्योंकि ये चार का स्क्वायर है। अब यहाँ पे आपको ओवरऑल सोलह बनाना है, तो अगर मैं इन दोनों को जोड़ दूं तो नौ और तीन बारह और चार सोलह हो जाएगा। इसी तरह से इक्यासी में जो जुड़ा हुआ है इसका तो नौ हो जाएगा, क्योंकि ये तो नौ का स्क्वायर है। इन दोनों को जोड़ दूं तो अभी नौ हो जाएगा, नौ नौ अठारह हो जाएगा। सेम लॉजिक यहाँ पे लगा दो पच्चीस और फोर्टी थ्री पे, ये किसका स्क्वायर है? पाँच का, और अगर चार और तीन को जोड़ दूँ तो सात हो जाएगा, सात और पाँच कितना होता है? बारह। Twelve is the right answer, C option बिल्कुल सही होगा।
बी वाला जवाब सही नहीं होगा। क्लियर है मेरे भाई? सभी में स्क्वायर छुपे हुए हैं, इत्तेफाक जैसी चीज पेपरों में नहीं होती। अगर कहीं पे भी स्क्वायर छुपे हुए दिखें तो पहले उनको पकड़ लो अलग से, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया क्वेश्चन एक और, अगेन जल्दी से इसका लॉजिक सोचें और बताएं क्या होगा। एक और बहुत बढ़िया क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है, जल्दी से इसका लॉजिक सोचें और बता दें क्या होगा। यार अपने सभी दोस्तों को ग्रुप में जल्दी से लिंक को शेयर कर दो और बुला लो फटाफट से। बढ़िया क्वेश्चन आ चुके हैं अब, ठीक है ना, बढ़िया एकदम ताबड़तोड़ क्वेश्चन आ रहे हैं अब। बताओ मेरे भाई, S T T S M. अब जो बच्चा इसको अलग तरीके से देखेगा वो नहीं बना सकता। अभी अभी आपने एक लॉजिक देखा था फोर वाला, सेम कुछ वैसा ही है ये। ये स्पेलिंग याद है, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. कुछ दिखा नहीं दिखा तो देखो, संडे के बाद ट्यूसडे आता है, एक का गैप, ट्यूसडे के बाद थर्सडे आता है, एक का गैप, थर्सडे के बाद सैटरडे आता है, सैटरडे के बाद अब मंडे से शुरू हुआ तो मंडे के बाद क्या आएगा, वेडनेसडे आएगा। W is the right answer. और डब्लू के बाद होता तो एफ आता, मतलब फ्राइडे। तो अभी तो फिलहाल डब्लू ही सही जवाब हो जाएगा, डब्लू बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। लगभग लगभग लोगों का यहाँ पे पूरी तरह सही जवाब आया, बहुत बढ़िया, बहुत शानदार, वेरी गुड। जल्दी से इसका जवाब सोच के मुझे बताएं। अगेन एक और बढ़िया प्यारा सा क्वेश्चन आपके सामने, ठीक है ना, एकदम कुची कुची टाइप क्वेश्चन है, बहुत बढ़िया है, जल्दी से सोचो, दिमाग लगाओ। छः चार तीन उनतीस, तीन आठ सात थ्री थ्री नाइन, नौ आठ दो क्या आएगा मेरे भाई, सोचो। आपको बस उस नंबर तक पहुंचना है, यही तो करना है ना आपको, सिर्फ और सिर्फ उनतीस तक पहुंचना है, आपको थ्री थ्री नाइन तक पहुंचना है। अब सोचो यहाँ पे वैल्यू बहुत ज़्यादा बड़ी नहीं है, लेकिन यहाँ पे बहुत बड़ी है। अब ऐसा कोई सडन आसमान तो टूट नहीं गया कि यहाँ पे वैल्यू बड़ी हो गई। और वैल्यू बड़ी होने का तरीका है स्क्वायर, क्यूब या मल्टीप्लाई, यही तो होता है, हाँ या ना। तो सोचो कुछ इन्हीं में। अब देखो थ्री थ्री एट किसके क्यूब के आसपास दिख रहा है आपको, बताओ। थ्री थ्री एट किसके क्यूब के आसपास दिख रहा है आपको? सात के क्यूब के आसपास है कि नहीं है? सात का क्यूब कितना होता है? थ्री फोर थ्री। यहां पे दे रखा है थ्री थ्री एट, कितना अंतर दे रखा है? पांच का अंतर दे रखा है। कुछ समझ में आ रहा है? तो लॉजिक समझ में आया होगा शायद थोड़ा थोड़ा कि मेरे भाई तीन और आठ का अंतर कितना हुआ? पांच हुआ, उसमें सात का क्यूब जोड़ दिया, ठीक है ना। मतलब इन दोनों का जो डिफरेंस है उसको माइनस करना है इसमें से, आठ और तीन के डिफरेंस को, पांच सात का क्यूब में से है तो थ्री एट थ्री एट आ गया। सेम कंडीशन, थ्री का क्यूब सत्ताईस, उसमें से छः और चार का डिफरेंस को माइनस करना है, वो वाला पॉइंट आप लोगों का बनता दिख रहा है। मैं एक बार लिख दूं यहाँ पे, तीन के क्यूब में छः जोड़ा चार घटाया उनतीस आया। सात के क्यूब में तीन जोड़ा आठ घटाया थ्री थ्री एट आया। दो के क्यूब में नौ जोड़ के आठ घटाना है, मतलब दो का क्यूब आठ, एक नौ जोड़ना है आठ घटाना है तो नौ ही रह जाएगा। Nine is the right answer. Clear है मेरे भाई? चलो तीन सौ चौबीस वालों का सबका पत्ता कट गया। आई होप अच्छी तरह से क्लियर हो गया होगा, मैंने प्रॉपर बताया है दो दो बार। इसका बताएं, इसका क्या होगा मेरे भाई? के जी तीन सौ बीस का है, जे वाई कितने का है? के की वैल्यू ग्यारह, जी की वैल्यू सात, ग्यारह का सात गुना करने से सतहत्तर बनेगा, तीन सौ बीस दुनिया में नहीं बनेगा, इसको हटा दिया। सर ने हमको एक बात बताई थी और वो ये बताई थी, जैसे ही बच्चा इस पे काम ना हो बेटा उसका अपोजिट सोच लेना, टाइम बर्बाद मत करना वरना पेपर हाथ से चला जाएगा। तो के का अपोजिट पी और जी का अपोजिट टी, इसकी वैल्यू बी बारह, इसकी वैल्यू बीस, बीस और बारह का गुणा तीन सौ बीस, बन गया लॉजिक, खत्म कहानी हो गई। जे और वाई अपोजिट कर दो, जे का अपोजिट क्यू, वाई का अपोजिट बी, सत्रह का दुगना चौंतीस, thirty four is the right answer. बहुत आसान सा क्वेश्चन था, सीधा बन गया, लड्डू जैसा था। इसका बताएं, इसका मीनिंगफुल ऑर्डर अरेंज करना है। मेढक, ईगल, टिड्डी, सांप, घास। गुड़िया जी बिल्कुल सही जवाब है। अमित कुमार जी इसका जवाब बताएं। चंदू जी का जवाब आया है, मही जी का जवाब आया है, बहुत बढ़िया, बहुत शानदार। सौरभ मुखर्जी का जवाब भी आया है, वेरी गुड। इसका क्या होगा मेरे भाई? देख लो इसका लॉजिकल सीक्वेंस एक बार सब लोग देख लो जिससे किसी को दिक्कत ना हो। सबसे पहले घास आएगी, मतलब सीधे सीधे सी वाला जवाब सही हो जाएगा। घास को खाएगी टिड्डी, टिड्डी को खाएगा मेढक, मेढक को खाएगा सांप और सांप को खाएगा ईगल। तो यहाँ पे सी बिल्कुल सही ऑर्डर बन रहा है, C is the right answer. Analogy को ये बोला गया है, बताओ ड्राइंग को क्या बोला जाएगा? एक नंबर क्वेश्चन आपके सामने, बताओ, और गारंटेड गलत बताओगे, या तो पहचान ही नहीं पाओगे, शर्तिया रूप से बोल रहा हूं, या गलत बताओगे। बिल्कुल जी हाँ जी सही बात है। देखो इधर मेरे भाई, मैं क्वेश्चन एक बार लिख दूं आप लोगों के लिए, क्योंकि शर्तिया रूप से गलत बताने की जब मैंने बात बोली है तो मतलब देखते हैं कितना सही और कितना गलत जाता है, ठीक है ना। बताएं इसका कोड ये है तो ड्राइंग का क्या होगा? लगाओ दिमाग अच्छे से। सीधो आ गया पुराने वाले क्वेश्चन का जवाब, इसका क्या होगा मेरे भाई?
फोर्थ आंसर आ रहा है मिथुन राज जी का, बताएं। देखो आप लोगों को जैसे ये क्वेश्चन दिखा करे इसके तीन ऐसे कभी भी सात नंबर की स्पेलिंग आया करे, इसके नॉर्मली पार्ट हो जाते हैं। आप लोगों को पूरी क्लास को एक बात अच्छी तरह बताए, जेड की वैल्यू सत्ताईस छब्बीस होती है और ए की वैल्यू ए के अलावा कितनी होती है, सत्ताईस भी होती है। प्रैक्टिकली याद रखना, प्रैक्टिकली याद रखना इस बात को हमेशा, ठीक है ना। ए की वैल्यू सत्ताईस भी होती है। तो यहाँ पे आखिर में आने वाले वर्ड हैं दो, एक्स और जेड, लेकिन यहाँ पे केवल आखिर में आने वाला वाई है। लेकिन मेरे भाई ए तो है और ए को मैं सत्ताईस बोल सकता हूँ कि नहीं, तो सत्ताईस में से अगर एक घटा दूं तो छब्बीस बन जाएगा, और यहाँ पे अगर तीन घटा दूं तो चौबीस बन जाएगा, और यहाँ पे चौदह में से दो गए तो बारह हो जाएगा। बोलो हाँ या ना, समझ में आया कि नहीं? यहाँ पे अगर मैं एक जोड़ दूं तो सोलह बन जाएगा, यहाँ पे अगर मैं दो जोड़ दूं तो सात में दो नौ बन जाएगा, पच्चीस में तीन जोड़ दूं तो अट्ठाईस बन जाएगा, अट्ठाईस मतलब बी होता है। और ये क्या हो गया, ये अपोजिट हो गया। तो मेरे भाई मैं पूरा पूरा क्वेश्चन नहीं करूंगा, मैं पहले अपोजिट उठाऊंगा पेपर में। तो डब्लू का अपोजिट डी, मतलब चौथे नंबर पे डी आ रहा होगा, चौथे पे डी आ रहा होगा, तो चौथे पे डी इन दोनों में से है, मतलब बाकी ऑप्शन तो गलत है, पूरा तो ही ना करूंगा मैं, चौथे पे डी आ रहा होगा। यहाँ पे एक दो तीन जोड़ना है तो नौ और एक दस मतलब जे, मतलब मेरा चौथा वाला ऑप्शन बिल्कुल सही है, J P J A P Z. I hope logic भी सबको क्लियर होगा। यहाँ पे एक दो तीन जोड़ना था, यहाँ पे तीन दो एक घटाना था। क्लियर है मेरे भाई? मैंने सॉल्व भी करके एक बार दे दिया, इससे किसी को पंगा ना हो। एक लॉजिकल का क्वेश्चन आपके सामने, लॉजिकल का क्वेश्चन आपके सामने, इससे दिक्कत ना हो। बताएं इसका क्या होगा। प्रातःकाल सुबह की सैर अच्छी होती है, सुबह की सैर अच्छी होती है तो इसका ये थोड़ा मतलब है शाम की सैर हानिकारक होती है, ये कोई सेंस नहीं है। सभी स्वस्थ लोग, ऑल की बात कर रहा है तो ऑल तो लॉजिकल में कभी सही होता नहीं है, तो ये भी क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। कुछ लोग सुबह चार बजे जगते हैं, टाइमिंग के बारे में कोई बात नहीं दी गई है, टाइमिंग के बारे में कोई बात नहीं है, बस सुबह की सैर अच्छी होती है ये बोला गया है। और यहाँ पे वैसे भी शाम की बात हो रही है, शाम को चार बजे जगने की, तो ऑब्वियस सी बात है ये भी गलत होगा। तो नन आएगा, none is the right answer, कोई सही नहीं है मेरे भाई। बी भी गलत होगा कि सभी की बात आ रही है। इसका बताएं, इसका यहाँ क्या होगा। टाइमर एक बार चालू कर दिया मैंने। मिलिट्री का हेड जनरल होता है, नेवी का हेड कौन होता है बताएं। मिलिट्री का हेड जनरल होता है, नेवी का हेड कौन होता है बताएं।
देखो अभी भी बहुत सारे लोग इसका कैप्टन बोल रहे हो, कैप्टन नहीं होता, कैप्टन शिप का होता है बाबू। कैप्टन किसका होता है? शिप का होता है। यहाँ पे सही जवाब जो होगा वो एडमिरल होगा, याद रखना, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, admiral is the right answer, ठीक है। इसका जवाब बताएं, इसका जवाब यहाँ पे क्या होगा? यहाँ पे देखो मही जी का जवाब बिल्कुल सही आया था, एडमिरल होता है, बिल्कुल सही उन्होंने दिया था आंसर, वेरी गुड, ठीक है। इसका जवाब सोचो, एच को आठ बोला गया है, के को क्या बोला जाएगा मेरे भाई? एच को आठ बोला गया है, के को क्या बोला जाएगा? एच की वैल्यू आठ की है तो के की वैल्यू किसकी है बताएं? एच आठ का है तो के कितने का है सोचो। अब सर ये तो एच की प्लेस वैल्यू है तो के की प्लेस वैल्यू ग्यारह होगी, लेकिन मेरे भाई ग्यारह ऑप्शन में नहीं है मेरे भाई, अब क्या करोगे बताओ? सत्ताईस होगी, सत्ताईस आएगा। ये लो सत्ताईस वालों का पत्ता मैं पहले ही काट दूं, लो सत्ताईस गलत उत्तर है, लो खुश हो जाओ, सत्ताईस है रॉन्ग आंसर। आधे लोग तुक्के लगाने शुरू कर रहे हो। इधर देखो, जब भी ऐसा कोई पॉइंट बने तो सोचा करो, आ, ये एच की प्लेस वैल्यू कितनी होती है? आठ, आठ का क्यूब पाँच सौ बारह, सारे नंबर जोड़ दो इसके, कितना बनेगा? आठ बनेगा, समझे? के का क्यूब कितना? वन थ्री थ्री वन, ग्यारह का होता है ना, के की वैल्यू ग्यारह होती है। सारे नंबर जोड़ो, जोड़ो, तीन और तीन छः सात आठ, एट आएगा, आठ ही आएगा इसका भी। सत्ताईस वालों पत्ता कट गया। हम्म, ब्लैक कोबरा साहब यहाँ पर आ चुके हैं, जल्दी से आंसर कर लो सब लोग, वरना कोबरा जी अच्छी तरह बता देंगे। यहाँ पे गुड़िया जी भी हैं, सौरभ जी भी हैं, ब्लैक कोबरा साहब भी हैं, शुक्ला जी भी हैं हमारे साथ, वेदांता जी भी हैं, बहुत बढ़िया। इसका बताओ, सोचो मेरे भाई, इसका क्या होगा? सिंपल क्वेश्चन है ये तो, सिंपल है मेरे भाई, हर क्वेश्चन ऐसा थोड़ी ना करवा दूंगा। अब देखो पेपर का बिल्कुल बढ़िया तैयारी करके रख रहे हैं अपन लोग। इसका बताओ, देखो ये सत्रह है और इसकी वैल्यू ग्यारह है, दोनों का गुणा हो गया वन एट्टी सेवन। सीधा फादा क्वेश्चन है, साफ साफ दिख रहा होगा।
ठीक है ना? ये तेईस है और ये पाँच है। तेईस का पाँच गुना कितना होता है? एक सौ पंद्रह। तो अब एग्जामिनर आपसे इसी पॉइंट ऑफ व्यू पे पूछ रहा है, ऑप्शन क्या होगा? अब ए वाला तो हो नहीं सकता, क्यों नहीं हो सकता? क्योंकि बीच में जो आ रहे हैं वो अल्फ़ाबेट आ रहे हैं, इसमें दोनों तरफ अल्फ़ाबेट नहीं है, ये तो गया। अब गुणा होना चाहिए 324, अगर एक सौ बहत्तर का दुगना करोगे तो क्या 324 हो जाएगा? तो एक सौ बहत्तर का मैं दुगना करूं सात सौ सात चौदह, सर नहीं होगा, 344 होगा, तो ये भी गया, ये भी गया। एक सौ चौंसठ का अगर दुगना करोगे तो चार और चार आठ, तो उससे तो आठ बन रहा है, चार बनाना है तो ये भी गया, तो डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, बात खत्म हो गई, सीधा साधा क्वेश्चन था। 108 का तीन गुना अगर आप करोगे तो आ जाएगा आठ तिया चौबीस, तीन सौ चौबीस। D is the right answer. Clear है मेरे भाई? सबका जवाब गलत है, ए तो हो ही नहीं सकता ना, दोनों तरफ नंबर है मेरे भाई, सोचो यहाँ पे अल्फाबेट होना चाहिए। एग्जामिनर यही तो फंसा रहा है आपको, क्योंकि उसने उसको बताया अच्छी तरह, बच्चे को पता होता है अठारह गुणा अठारह तीन सौ चौबीस होता है, लेकिन यहाँ पे अल्फाबेट है ही नहीं भाई मेरे। इसका जवाब बताओ, इसका क्या होगा? एग्जामिनर भी तो फंसाएगा, तुम लोगों को क्या लगता है एग्जामिनर तुम्हारे रिश्ते में लगता है मेरे भाई। अरे इस लड़के को नंबर दे दो भैया, इसका नौकरी का लगवाओ, ये अपना है, ऐसा नहीं करेगा एग्जामिनर। एग्जामिनर बोलेगा और थोड़ा दो चार गलत डाल दो क्वेश्चन इसके, फिर बोलोगे सर मैं करके इतना आया था, नंबर कट गए, इसलिए कटते हैं। सोचो इधर टोटल वाला लॉजिक जिंदाबाद होता है मोस्टली केसेस में। देखो सबसे पहले प्राइम नंबर को चेक करा करो, वरना स्क्वायर व स्क्वायर को चेक करा करो या क्यूब को चेक करा करो, नहीं लगे तो टोटल मार दो, सीधे कहानी खत्म। टोटल लगाओ, चार और चार आठ, नौ छः और तीन नौ, चार और चार आठ, आठ और आठ आठ, इसका टोटल नौ है, बाकी सबका आठ है, तिरसठ इज द राइट आंसर. अगला देखते हैं, बी राइट होगा, I know sir, पहले तीन पर का नाम ले लो, उदय साहब बोल रहे हैं, ले लिया उदय भाई। बताओ मेरे भाई, बड़ा शानदार क्वेश्चन आपके सामने आया है, बड़ी शानदार क्वेश्चन आपके सामने आया है, बताएं क्या लॉजिक लग रहा है। परमिट का कोड है two seven five nine four nine, amount का क्या होगा बताएं। <clears throat> परमिट का कोड ये है तो अमाउंट का क्या होगा बताइए मेरे भाई। Permit is coded this, then what is the code for amount? Permit का कोड ये है तो अमाउंट का क्या होगा बताओ। देखो यहां पे जब भी वैल्यू 10 से छोटी दिखे तो सिंगल डिजिट सोच लेना, सिंगल डिजिट का सेंस बता सोच लेना। देखो कैसे, पी की वैल्यू सोलह, छः और एक को सात कर दिया, इसकी तो पाँच ही होती है, आठ और एक को जोड़ दो तो नौ हो जाएगा, तीन और एक को जोड़ दो तो चार हो जाएगा, यहाँ पे नौ हो जाएगा। एग्जाम ने थोड़ा सा टेढ़ा कर दिया है, बच्चा सीधा सीधा ही सोचता है ना, यही गलती है बस। यहाँ पे दो और जीरो का दो बन जाएगा। लॉजिक समझ में आ गया?
बाकी सारे टेढ़े कर दिए, एक एक पूरा ही टेढ़ा कर दिया। तो यानी कि यहाँ पे जो शुरुआत होगी वो दो से होगी। दो के बाद एक आएगा, तीन और एक का चार आ जाएगा। दो सौ चौदह आ रहा होगा, सभी में दो सौ चौदह है। पाँच और एक का छः, दो और एक का तीन। डी वाला बिल्कुल सही जवाब आ रहा है, D is the right answer. ठीक है मेरे भाई, फोर्थ वाला बनेगा। लॉजिक आई होप समझ में आ गया होगा सब लोगों को। इसका जवाब बताएं, इसका लॉजिकल ऑर्डर क्या बनेगा? कोई बात नहीं है गुड़िया जी, बता दिया मैंने लॉजिक इसलिए ही। इसका लॉजिकल ऑर्डर क्या बनेगा? जन्म, बचपन, मौत, किशोरावस्था, वयस्कता, बुढ़ापा। बताएं। खूब सारे नाम दे सकता है एग्जामिनर, तो अपनी तैयारी सॉलिड होगी, अपन इस लेवल पे भी खेल के गए होंगे। बताएं। <coughs> सॉरी, देखो कौन इसको ढंग से पहचानता है मेरे भाई। लास्ट में तो मौत होगी ना, बताओ हाँ या ना। फर्स्ट और लास्ट पकड़ो, आप चाहे बूढ़े हो जाओ, चाहे आप जवान हो जाओ या बच्चे रहो, लास्ट में तो मौत होगी ना। तो मौत बिल्कुल आखिरी में आना चाहिए, थर्ड वाला सही जवाब आना चाहिए, मतलब B is the right answer. खत्म बात हो गई। पूरा कौन देखेगा? Right is for death, death आखिरी होगी, सी वाला बी वाला कुछ नहीं होगा, खत्म कहानी। इसमें कितने ट्राइंगल हैं बताओ मेरे भाई, इसमें नंबर ऑफ ट्राइंगल कितने हैं? गिनो इत्मीनान से और बता दो कितने हैं। गिनो इत्मीनान से और बता दो कितने हैं मेरे भाई। इत्मीनान से गिनो और बताओ कितने हैं, नंबर ऑफ ट्राइंगल कितने हैं। देखो सूखा सूखा गिनो पहले, इसको मान लो ये है ही नहीं, एक दो तीन चार, चार दूनी आठ, तो यही हो गए, आठ हो गए। आठ के बाद अगर मैं बात करूं तो सर एक ऐसा वाला बनेगा, एक और दो, और इन दोनों को मिला के बन जाएगा ये तीन का, सही बात है, ग्यारह। एक ये बनेगा बारह और एक बनेगा ये तेरह। पहले मेरे भाई अगर किसी को नहीं दिखे हो तो मैं दोबारा से दिखा दूं। आठ तक आई होप सब लोगों को दिख गए, और फिर इन दोनों को मैंने मिला दिया, ये वाला ले लिया था तो एक और दो तीन का हो गया, तो ग्यारह, ये बारह और ये तेरह। पूरी क्लास को तेरह दिख गए, तो तेरह तो दिख ही रहे हैं, मेरा ख्याल है पूरी क्लास को, यहाँ तक कोई डाउट है नहीं। बी आंसर आ रहा है, कुछ लोग सोलह बोल रहे हो, कुछ लोग पंद्रह बोल रहे हो। तेरह के बाद एक बनेगा ये, यहाँ से यहाँ तक का भी चौदह। देखो ये वाला काउंट नहीं होगा क्योंकि ये कोई ट्राइंगल नहीं है। सबसे पहले तो इधर देख लो, ये कोई ट्राइंगल तो है नहीं, तो ये तो काउंट होगा नहीं। और दूसरी बात, यहाँ से यहाँ तक वाला ऑलरेडी आठ में काउंट हो चुका है, ठीक है ना। तो जो लोग सोलह बोल रहे हो वो थोड़ा सा ध्यान दो मेरे भाई। तेरह के बाद ये बनेगा चौदह और ये बनेगा पंद्रह, पंद्रह बन रहे हैं केवल। Fifteen is the right answer. सोलह वालों का सबका जवाब गलत है, ये लो।
जितने लोग सोलह बोल रहे हो, क्यों? क्योंकि सर थोड़ा सा हायर वैल्यू देख लेते हो, सीधा सीधा पंद्रह बनेगा, पंद्रह इज़ द राइट आंसर, सोलह नहीं होगा मेरे भाई। पंद्रह बन रहे हैं, केवल पंद्रह। सोलह वालों को सब लोगों को एक्स्ट्रा दिख रहा है, या तो एक ट्राइंगल या गलती कर रहे हो, ध्यान रखना आइंदा से इसके लिए। छः को चौबीस बोला गया है, चौदह को क्या बोला जाएगा बताएँ? छः का रिलेशन चौबीस से है तो चौदह का रिलेशन किससे होगा? छः चौकू चौबीस, चौदह का चार गुना कर दो सर, चौदह का चार गुना हो जाएगा छप्पन, फिफ्टी सिक्स। लेकिन बेटा वो ऑप्शन में नहीं है, अब वो ऑप्शन में है नहीं, अब क्या करोगे? लगाओ दिमाग। चलो तो ये क्वेश्चन आप लोगों का होमवर्क रहेगा, इसका आंसर आप मुझे सोच के बताना मेरे टेलीग्राम में। ये मेरे टेलीग्राम का नाम है कुलदीप Mahendras reasoning, ये मेरे टेलीग्राम का नाम है कुलदीप Mahendras reasoning. तो उस टेलीग्राम में बिल्कुल भी जुड़ना मत भूलिएगा। ये मेरे टेलीग्राम का नाम होगा कुलदीप Mahendras reasoning, ठीक है। अच्छा, एक छोटी सी इंफॉर्मेशन और, साढ़े आठ बजे क्लास चलती है डेली शाम में एसएससी के लिए, और बहुत शानदार क्वेश्चन होते हैं, तो उसमें भी जुड़ना मत भूलना। और एक छोटी सी ज़रूरी बात सुनते जाओ पहले, सुनो सुनो सुनो, ज़रूरी बात। अठारह तारीख को जिन लोगों का भी एग्ज़ाम हो, मैंने दो से तीन बार बोला है, तो वो लोग परेशान मत होना बिल्कुल भी। सर पेपर में उन्नीस बीस वालों को स्पेशली उन्नीस बीस वालों को मैं पूरा एग्ज़ाम का रिव्यू दे दूंगा अठारह तारीख में क्या आया था क्या नहीं अपने टेलीग्राम में, ठीक है ना। तो उस टेलीग्राम में मेरे भाई जुड़ जाना, ये मेरे टेलीग्राम का नाम है कुलदीप Mahendras reasoning, तो इसमें ऐड ऑन हो जाना, पूरा एग्जाम का रिव्यू मैं आप लोगों को यहाँ पे प्रोवाइड कर दूंगा, ठीक है ना। साढ़े आठ पे भी शाम में क्लास चलेगी, जो भी ज़रूरी notification होगी आप लोगों के लिए, या कोई भी इंफॉर्मेशन पीडीएफ हो या वैकेंसी से रिलेटेड कुछ जानना हो आप लोगों को, तो आप लोग मुझसे क्या कर सकते हैं, इस टेलीग्राम में अपनी बात या अपनी डाउट पूछ सकते हो, ठीक है ना। ठीक है, डन। तो I hope so सब लोगों को समझ में आता आ गई होगी पूरी तरह से मेरी। इस टेलीग्राम में बिल्कुल जुड़ना मत भूलिएगा अपने सभी डाउट्स और अपनी क्यूरीज के लिए, ठीक है ना। एग्जाम का रिव्यू भी मैं पूरा पूरा यहाँ पे प्रोवाइड करा दूंगा आप लोगों को। और एक डेली शाम में क्लास चलती है साढ़े आठ बजे, तो ताबड़तोड़ शानदार क्लास होती है अपनी, एकदम बहुत बढ़िया वाली, तो इसमें तो जुड़ना ही जुड़ना है, ठीक है ना। टेक केयर, सब लोग अपना अपना ध्यान रखो, खुश रहो, टेलीग्राम में जुड़ जाओ, सभी क्लास का टाइमिंग और ज़रूरी इंफॉर्मेशन सब मिल जाएगी, ठीक है ना। चलो bye, take care, take care. फिर मिलते हैं आज शाम साढ़े आठ बजे। आज शाम को साढ़े आठ बजे क्लास होगी, ध्यान रखना, ठीक है ना, शाम को साढ़े आठ बजे।